यात्रीगण, सभी विद्यार्थी तैयार हो जाइए। आज की खूबसूरत से इस सफर में स्टार्ट हो रहा है प्रॉफिट लॉस। Sahil Express आपको लेकर जाएगी आपकी मंजिल तक, और ये मंजिल बड़ी ही हसीन, बड़ी ही खूबसूरत होगी अगर आप सभी विद्यार्थियों का साथ रहेगा और आप सभी विद्यार्थियों की परफॉर्मेंस को भी जज किया जाएगा आज। तो आइए देखते हैं कि आप कितने तैयार हैं, कितने कैपेबल हैं, कितने आपके अंदर कैपेबिलिटी है। सो आइएगा स्टार्ट करते हैं आप सभी का आपके प्यारे से परिवार में quick tricks by Sahil sir में प्रॉफिट और लॉस का पहला आज हम पार्ट कवर करेंगे और कुछ बेहतरीन चीजें सीखेंगे और रिवीजन करेंगे। मैथ्स की रणनीति में हम एक्सप्रेस बैच लेकर इसीलिए ही आए कि जो बच्चे जिन्होंने चीजें पढ़ी हुई हैं, जिनका बेसिक ऑलमोस्ट क्लियर है, तो भी आप सभी लोगों के लिए कुछ ऐसा किया जाए जिससे कि आप लोगों का प्रॉपर रिवीजन भी होता रहे और चीजें भी आप कवर करते रहें। मैं आपको फिर बता रहा हूं कि अगर आप alp निकालना चाहते हैं तो यहां से निकल जाएगा, लेकिन अगर आप मैथ सीखना चाहते हैं तो आप सभी विद्यार्थियों को फाउंडेशन ज्वाइन करना है, क्योंकि अगर आप डीप एनालिसिस चाहते हो, अगर आप अपने डाउट क्लियर करना चाहते हो, अगर आप अपने एक भी प्रश्न अपने दिमाग में नहीं रखना चाहते हो पढ़ाई को लेकर, सिलेक्शन को लेकर, एनटीपीसी, ग्रुप डी, टेक्नीशियन, बहुत सारे एग्जाम लाइन में है बेटा, तरीके से मेहनत कर लो, दोबारा मौका नहीं मिलेगा, क्योंकि पछताए क्या हो जब चिड़िया चुग गई खेत। और आप लोगों को अभी भी ये लगता है कि यार हो जाएगा, मैं तो कर लूंगा। कंपटीशन यूपीएससी से भी टफ आपके रेलवे में है अभी के जमाने में। तो आइएगा स्टार्ट करेंगे आज के सेशन को बिना किसी देरी के। मेरा alp एक्सप्रेस बैच का पूरा मैथ्स का प्लान आपके सामने है। ये 70 से 100 दिन भी हो जाएगा, क्योंकि मन से पढ़ा रहा हूं, मन से सिखा रहा हूं, चीजें बेहतरीन पढ़ा रहा हूं। हरीश एक्सप्रेस सुबह 9 बजे आप लोगों के लिए आती है, 10 बजे आपकी आकाश एक्सप्रेस आती है और 11 बजे आपकी Sahil Express आपके स्टेशन पर आती है और आप सभी लोग इस एक्सप्रेस ट्रेन का फायदा उठाते हैं। यही नहीं, अभी और सुनिए, इंडिया की जो बेस्ट प्रैक्टिस आप चाहते हैं ना, वो आपको यहां मिल रही है। मिक्स क्वेश्चन की जो प्रैक्टिस है, क्वेश्चन रिलेटेड टू alp और रेलवे एग्जाम्स, पीवाईक्यू और एक्सपेक्टेड क्वेश्चन पर बिल्कुल एग्जाम वाली फीलिंग देने के लिए मेरा सबसे फेवरेट। क्या ये आप लोगों का भी फेवरेट है? क्या ये सेशन आप लोगों का भी फेवरेट है? आप इसे कितना प्यार करते हैं? आप प्लीज एक लाइक करके बताइए कि सर कैच the math, मैं मिक्स प्रैक्टिस डेली प्रैक्टिस चलती है दोपहर में 3 बजे। और इसी तरह से कैच द रीजनिंग, मतलब कोई बच्चा हमारे इस चैनल पर जुड़ गया तो उसकी पूरी तैयारी यहां हो जाएगी, उसको भटकना ही नहीं है। और फिर भी वो भटकता है तो बेटा ना तो तुम्हारे पास समय है, ना तुम्हारे पास इतना डेटा है और ना ही तुम्हारे पास इतना पैसा है। आप मेरी बात समझे? तो तरीके से एक्सपीरियंस फैकल्टीज के साथ पढ़िए, सिलेक्शन निकालना चाहते हो तो, वरना वही हो जाती है हालत कि पेपर तो दिया बट अटेम्प्ट खराब कर दिया। तो अटेम्प्ट खराब करने का समय नहीं है तुम्हारे पास, तुम्हारे लिए समय ज्यादा वैल्यूएबल है, ठीक है ना। तो उस समय का सही यूटिलाइज करो, सही जगह और सही चीज पढ़ो। रात को 10 बजे कैच द साइंस होती है, 9 10 11 अपना सुबह का टाइम टेबल है और तीन, छह और दस अपना प्रैक्टिस का टाइम टेबल है, ठीक है। चलिए, मैथ्स बाय साहिल सर ये टेलीग्राम चैनल है और quick tricks by Sahil sir आपका ऑफिशियल, ये दोनों टेलीग्राम चैनल पर पीडीएफ आपको मिल जाती है रेगुलर। आप लोग एएलपी निकालना चाहते हैं, आप टेक्नीशियन निकालना चाहते हैं, आप एनटीपीसी निकालना चाहते हैं, आप सारे एग्जाम निकाल पाएंगे, ग्रुप डी भी निकाल पाएंगे, लेकिन अच्छा पढ़ना है, अच्छा पढ़ के ही निकल पाएगा। आप रेलवे रिकॉर्ड ब्रेकिंग बैच से जुड़ सकते हैं। महंगा आपको थोड़ा सा लग सकता है क्योंकि वही काम मैं करवा रहा हूं जो लोग कोई नहीं करवाता। हर एग्जाम की एक बार में ही तैयारी हो जाएगी और ये तैयारी हल्की नहीं है, ये तैयारी सबसे सॉलिड तैयारी है, सबसे सॉलिड प्रिपरेशन होती है यहां पर। तो इसीलिए आप आरआरबी बैच में जुड़ें और आप लोगों को फिर कभी बैच नहीं लेना, कभी नहीं लेना, कभी पैसा नहीं डालना। तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप अपने समय का यूटिलाइज करना चाहते हैं, क्योंकि एक बार अच्छा पढ़ लिया तो बार बार नहीं पढ़ना पड़ेगा, और अगर बार बार पढ़ना है तो एक बार में कभी अच्छा नहीं पढ़ पाओगे। ये बात निश्चित लिख के रख लो। तो हम सिलेक्शन के लिए काम कर रहे हैं, तो बच्चा हमारे साथ जुड़ा हुआ है, सिलेक्शन के लिए हमारी एप्लीकेशन पर जुड़िए। ऑफर इस पर चालू है, आप लोगों की बारी है अब जुड़ने की। अपनी प्यारी एप्लीकेशन पर जाइए, इंडिविजुअल बैच भी मैथ का लेना चाहते हो वो भी मिल जाएगा, तो उस पर भी ऑफर चल रहा है। टेस्ट सीरीज लेना चाहते हो वो भी मिल जाएगी, टेस्ट सीरीज के लिए अलग एप्लीकेशन है, quick tricks test series, railway की टेस्ट सीरीज आप ले सकते हो वहां से। धीरज रखो क्योंकि हर नया परिवर्तन आसान होने से पहले मुश्किल हुआ करता है। यह बात कितने इत्तेफाक रखते हो आप इस बात से कि अगर आप कुछ भी चेंज अपने अंदर चाहते हो, सर मैं सिलेक्शन लेना चाहता हूं, मैं मैथ सुधारना चाहता हूं, मैं रीजनिंग सुधारना चाहता हूं, मैं जीएस सुधारना चाहता हूं, बट सुनने में आसान है, स्टार्ट करने में भी आसान है, लेकिन उसको चलाए रखना बहुत मुश्किल है। तो आप सभी विद्यार्थी उस फेज से गुजर रहे हैं जहां पर बहुत सारे लोग जो दौड़ना शुरू किए हैं ना, वो बीच में ही रुक जाएंगे। जीतेगा कौन? जो लास्ट तक दौड़ेगा, क्योंकि मुश्किल तो हुआ करता है लेकिन आसान होना पड़ेगा उसको जब आप लगातार मेहनत करते रहेंगे। ठीक है, चलिए, तो आप सभी का स्वागत है आपके प्यारे से परिवार में। आइएगा, प्रॉफिट लॉस की हेडिंग डाल लीजिए। एक बार आप सभी से रिक्वेस्ट कि वीडियो को लाइक शेयर कर दिया जाए। देखो, सबसे पहले हम थोड़े बहुत कॉन्सेप्ट सीखते हैं, फिर उसके बाद हम क्वेश्चन करेंगे और आज के जितने भी टाइप्स हैं उन्हें हम रिवीजन करेंगे। ठीक है, प्रॉफिट एंड लॉस की बात हम कर रहे हैं। प्रॉफिट का मतलब होता है लाभ और लॉस का मतलब होता है हानि। आप लोग ये बात समझते होंगे कि लाभ हानि वो ट्रांजैक्शन है, लाभ हानि। और एक चीज और मैं लिख देना चाहता हूं, साथ के साथ डिस्काउंट भी यहीं लिख रहा हूं मैं ना, जिससे कि कोई कंफ्यूजन ही ना रहे। डिस्काउंट को हम बोलते हैं छूट बोलते हैं, हम डिस्काउंट को बट्टा भी बोलते हैं, बट्टा भी हम इसको बोलते हैं, छूट भी बोलते हैं और बट्टा भी हम इसको बोलते हैं। ये तीन टर्म्स हैं जो आपके नॉर्मल बेसिस पे काम आती हैं। उस नॉर्मल बेसिस पे जो टर्म्स हैं उन चीजों को हम दिमाग में रखेंगे। आपने कोई भी चीज अगर क्रय की है, अगर आपने कोई चीज खरीदी है, तो खरीदी का मतलब क्या होता है? उस चीज का क्रय मूल्य जो होता है वो खरीद मूल्य होता है।
और अगर आपने कोई चीज बेची है तो उस चीज का जो विक्रय मूल्य होता है वो आपका सेलिंग प्राइस होता है। कोई उस चीज का विक्रय मूल्य जो होता है वो सेलिंग प्राइस होता है। तो आप लोग ये देखिए कि एक चीज आपकी कॉस्ट प्राइस होती है, ठीक है, एक चीज आपकी कॉस्ट प्राइस होती है, एक चीज आपकी सेलिंग प्राइस होती है, और एक प्राइस और होती है, कौन बता सकता है? एक एमआरपी होता है भाई। एमआरपी को हम अंकित मूल्य बोलते हैं, अमू अंकित मूल्य, इसको मार्क प्राइस भी हम बोलते हैं। हिंदी में इसके कई अलग अलग नाम हैं। सूची मूल्य, सूची मूल्य, क्रय मूल्य से, क्रय मूल्य से बढ़ाकर अंकित करने वाला मूल्य, ठीक है, हाँ, मार्केट मूल्य, मार्केट पर जो मूल्य रहता है ना, जो दिखता है अपन को, वही। मैक्सिमम रिटेल प्राइस बोलते हैं, अधिकतम खुदरा मूल्य, ये भी एमआरपी ही कहलाता है। एक्चुअल में एमआरपी का नाम यही है, एमआरपी मैक्सिमम रिटेल प्राइस, कि रिटेल में अगर आप बेचते हो तो इस प्राइस से मैक्सिमम कीमत पर आप नहीं बेच सकते, इसीलिए इसको बोलते हैं अधिकतम खुदरा मूल्य। यार अधिकतम प्राइस है, इसके ऊपर आप बेचोगे तो आप ये दंडनीय अपराध है। चलिए अब आते हैं हम लोग कि कॉस्ट प्राइस, सेलिंग प्राइस और मार्क प्राइस को तीनों को समझने में कोई तकलीफ तो नहीं हुई? तीनों के रेफरेंसेस आपको समझ में आ गए क्या? कॉस्ट प्राइस मैं किसी चीज को खरीद कर लेकर आ रहा हूं, सेलिंग प्राइस मैं किसी चीज को सेल कर रहा हूं, और एमआरपी क्या होती है, एमआरपी को कैसे रिलेट कर सकते हो, एमआरपी किससे रिलेटेबल है? एमआरपी वैसे देखा जाए तो एमआरपी कॉस्ट प्राइस से रिलेटेबल है, कैसे है, और सेलिंग प्राइस से भी रिलेटेबल है, कैसे है मैं समझाता हूं। मान लीजिए मैंने ये प्रोडक्ट खरीदा, मैंने इस प्रोडक्ट को खरीदा बीस रुपए में, लेकिन अगर मुझे प्रॉफिट कमाना है तो मैं मार्केट में कभी भी क्या ऐसे बेच पाऊंगा प्रोडक्ट को कि ये मेरी बीस रुपए खरीद है, मैंने इसकी सीपी लिख दी वहां पर बीस रुपया, और मैं आपसे इस बीस रुपए को लिखकर ये बोल दूं कि आप इसके मेरे को तीस रुपए दे दो, क्या मैं दे सकता हूं? और क्या आप मुझे दे देंगे तीस रुपए? अगर मैं ईमानदारी से काम करता हूं और मैं ये बोलता हूं कि बीस रुपए मेरी खरीद है, तीस रुपए में मैं आपको बेच रहा हूं, मैंने सीपी लिखा हुआ है बीस रुपया, तो क्या आप ले लोगे इस प्रोडक्ट को तीस रुपए में? आप पता क्या कहोगे? आप ये बताओ ना सर बीस में कहां से खरीद के लेकर आए थे, मैं वहीं से ले आता हूं ना। तो आप ये सोच लोगे कि यार जिस बीस रुपए की कीमत में इसको पड़ा हुआ है तो मैं यहां से क्यों लूं, मैं वहीं से ले लेता हूं जहां से बीस रुपए में तुम्हें पड़ा है। आप यही सोचोगे और आप शायद इस प्रोडक्ट को मेरे से खरीद कर भी ना लेके जाओ। तो अगर कोई ईमानदारी से इस बिजनेस में काम करता है तो उस ईमानदारी का क्या हर्ज मिला उसे कि उसकी बिक्री ही नहीं चल रही है।
आज आज उसकी ईमानदारी ईमानदारी उसकी रद्दी हो गई, क्योंकि अगर उसने सीपी आपको दिखा दिया, कई लोग दिखा देते हैं ना, देखो हमारी तो लागत ही इतनी है, दस रुपए भी नहीं कमाऊँगा क्या, ऐसे बोल देते हैं कई लोग। तो ये बात आपको स्पष्ट समझ में आ गई होगी। तब एक ऐसी टर्म का, एक ऐसी चीज का उपयोग में लाया गया जिससे कि इन चीजों को थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट बनाया जा सके। ट्रांसपेरेंट क्या, एक आँखों पे पट्टी बांधी जा सके जिससे कि ग्राहक और दुकानदार के बीच में संबंध जो है वो एक हेल्दी हो पाए। सर वो पट्टी क्या थी? वो पट्टी एमआरपी है कि आप जिस कीमत पर खरीद के लेकर आए हो, ये जो कीमत है आप हमेशा बढ़ाकर अंकित करते हो। जैसे कि अगर मान लीजिए ये मैं कितने में लेकर आया था, मान लीजिए ये चीज मैं सौ रुपए में लेकर आया था, तो मैंने इसकी एमआरपी को कितना लिख दिया, डेढ़ सौ रुपया लिख दिया। तो अब आपको मार्केट में इस प्रोडक्ट की कीमत कितनी दिखाई देगी? मैंने जानबूझकर एमआरपी से सीपी का रिलेशन निकाला, क्योंकि किसी वस्तु की प्राइस को बढ़ाकर लिखना, बढ़ाकर लिखना पड़ता है, किसी वस्तु की प्राइस को बढ़ाकर लिखना पड़ता है, तो बढ़ाकर लिखने का मतलब ही एमआरपी होता है। किसी वस्तु की प्राइस को बढ़ाकर लिख दिया यानी कि ये एमआरपी हो गया। अगर ये एमआरपी इस प्रोडक्ट की हो गई डेढ़ सौ, तो अब आप मेरे से किस पर बार्गेनिंग करोगे? अब आप मेरे से किस पर बार्गेनिंग करोगे? अब आप मेरे पर किस अमाउंट पर बार्गेनिंग करोगे? क्या आप सौ रुपए पर बार्गेनिंग करोगे? आपको तो सौ रुपए के बारे में तो पता ही नहीं है, आपको तो सौ रुपए के बारे में तो पता ही नहीं है। आप बार्गेनिंग करोगे डेढ़ सौ रुपए पर मेरे से। आप मुझसे कहोगे कि सर ये जो डेढ़ सौ है ना, जो ये डेढ़ सौ है, अब इस डेढ़ सौ पर आप मुझे बताओ कितने में दे दोगे आप? तो अब आप मेरे से अगर आप डिस्काउंट मांगोगे तो अब इस डेढ़ सौ पर मांगोगे, तो आपको मैं दोबारा बोल रहा हूँ, आप किस पर डिस्काउंट मांगोगे? एमआरपी पर मांगोगे। आप किस पर डिस्काउंट मांगोगे? एमआरपी पर मांगोगे। आप किस पर डिस्काउंट मांगोगे? एमआरपी पर मांगोगे। चलो मेरे को आप पर दया आ गई, मैंने आपको बीस रुपए का डिस्काउंट दे दिया, तो मैंने आपको डिस्काउंट दिया, मैंने डिस्काउंट देकर आपको कितने में बेचा? मैंने बीस रुपए का डिस्काउंट दे दिया आपको, तो बीस रुपए का डिस्काउंट देकर मैंने आपको कितने में बेचा? मैंने आपको कितने में बेचा? यानी कि मेरा सेलिंग प्राइस, मेरा सेलिंग प्राइस, ये सारी घटना उस बिजनेस पर चल रही है जो एक बंदा हैंडल कर रहा है। वही वो हैंडल करके देखता है कि मेरी कॉस्टिंग सौ रुपए है, परिवार चलाने के लिए, बिजनेस चलाने के लिए मेरे को कुछ ना कुछ प्रॉफिट कमाना पड़ेगा। लोग इतने तो लोग इतने समझदार नहीं है इस दुनिया में कि आप उसको कॉस्ट प्राइस दिखा दो और वो सामान आपको बीस रुपए एक्स्ट्रा देकर दे दे। वो दिमाग लगाता है आदमी, ठीक है। तो आप लोग उससे बीस रुपए निकालना चाहते हो या तीस रुपए निकालना चाहते हो एक्स्ट्रा ग्राहक से, तो कैसे निकालोगे आप? तो आप ये कहोगे कि भाई साहब इसकी डेढ़ सौ रुपए प्राइस है। कैसे पता? क्योंकि ये मैक्सिमम रिटेल प्राइस है। तो आपसे डिस्काउंट भी कोई माँगता है तो आप उसको बीस रुपए का डिस्काउंट दे दोगे, तो मैं कितने में उसको बेच रहा हूँ? तो मैं उसको बेच रहा हूँ एक सौ तीस में।
तो आपने देखो तीन चीजें समझी यहां पर कि बढ़ाकर अंकित करने को क्या बोलते हैं, कभी भी कॉस्ट प्राइस से बढ़ाकर अंकित करने को क्या बोलते हैं, मार्कअप करना बोलते हैं। क्या बोलते हैं मेरे दोस्तों, मार्कअप कर दिया आपने, सीपी से एमआरपी ले गए, एमआरपी पर आपने डिस्काउंट दे दिया, तो डिस्काउंट किस पर निकाला जाता है, डिस्काउंट हमेशा एमआरपी पर निकाला जाता है। दूसरा डाउट भी क्लियर हो गया। और एमआरपी पर अगर बीस रुपए का डिस्काउंट दे दिया तो क्या निकल कर आता है, तो आपका सेलिंग प्राइस निकल कर आता है, आपका विक्रय मूल्य निकल कर आता है। तो ये सारी की सारी चीजें लूप में चल गई, आपके चीजें क्लियर हो रही हैं। अब आती है प्रॉफिट और लॉस की बात। जब आप घर पर दुकानदारी करके आए हो तो घर पर आप बैठे कि आज मैंने कितने रुपए का प्रॉफिट कमाया, आप आज मैंने कितने रुपए का प्रॉफिट कमाया, तो बताइए कितने रुपए का प्रॉफिट कमाया। हां, तो प्रॉफिट आप कैसे कैलकुलेट करोगे, प्रॉफिट आप कैसे कैलकुलेट करोगे, प्रॉफिट आप कैसे कैलकुलेट करोगे कि आपकी खरीद कीमत जो केवल आपको पता है, ग्राहकों को थोड़ी पता है भाई, और आपने उस कीमत को 130 में बेचा, तो यहां पर आपने प्रॉफिट कमा लिया तीस रुपए का। मैं भी परसेंटेज प्रॉफिट की बात नहीं कर रहा हूं, मैं रुपीस में बात कर रहा हूं। तीस रुपए का प्रॉफिट कमा लिया आपने, कितने रुपए का प्रॉफिट कमा लिया। अब इस कंडीशन में क्या सब लोग खुश हो गए, नहीं हो गए, बताओ। ये क्या वो कंडीशन हो गई जहां सारे लोग खुश हो गए? तो आप बोलेंगे यार बात उचित है सर आपकी, ये वही कंडीशन है जहां सारे लोग खुश हैं। सारे लोग में से कौन? ग्राहक भी खुश क्योंकि उसको बीस रुपए का डिस्काउंट मिल गया, दुकानदार भी खुश कि उसको चिल्लम चिल्ली नहीं करनी पड़ी, उसने चुपचाप तीस रुपए कमा लिए प्रॉफिट में। तो ये पूरा बिजनेस चलता है इस तरह से, जहां पर हर किसी को खुशी मिले, हर किसी को संतुष्टि मिले। सबको क्लियर हो गया ना आप? सबको मजा आ गया ना? अच्छा लगा कि नहीं लगा बताओ। अब एक और पॉइंट आता है कि आप यहां प्रॉफिट बता रहे हो तीस रुपए का, तो आप प्रॉफिट को जज कैसे कर पाए? आप प्रॉफिट को जज कैसे कर पाए आप? मतलब आपके पास ऐसा क्या नहीं होता, या, या एक सेलिंग प्राइस तो ग्राहक को भी पता रहती है, गलत कह रहा हूं क्या भाई? अगर आप सेलिंग प्राइस की बात करते हो तो सेलिंग प्राइस तो वो चीज है जो ग्राहक को भी पता रहती है कितनी है। ग्राहक को क्या पता नहीं रहता जिससे कि वो आपका प्रॉफिट ना निकाल सके। ग्राहक को क्या पता नहीं रहता कि वो आपका प्रॉफिट ना निकाल सके। ग्राहक को आपका सीपी पता नहीं रहता, ग्राहक को आपका कॉस्ट प्राइस पता नहीं रहता। अगर उसको कॉस्ट प्राइस पता लग जाए तो वो तुरंत बता दे कि भैया आप तो तीस रुपए कमा कर बैठे हो, डिस्काउंट तो मेरे को बीस रुपए का दिया है, क्या ही फर्क पड़ रहा है। खुश होना चाहिए। इसलिए सीपी सब छुपा कर रखते हैं, बताता कोई नहीं, समझे? ये है खेल। सीपी सब छुपा कर रखते हैं, बताता कोई नहीं। सीपी हमेशा उसे ही पता रहेगा जो दुकानदार होगा, वो किसी को नहीं बताएगा। तो अब मैं ये कह सकता हूं कि जो आप प्रॉफिट और लॉस की बातें करते हो वो किस पर डिपेंड होती हैं। तो ये बात आप नोट कर लीजिए कि अगर आप प्रॉफिट और लॉस की बात करते हो, प्रॉफिट और लॉस की बात करते हो, ये डिपेंड्स करता है ओनली डिपेंड्स ऑन सीपी।
सीपी को हम क्रय मूल्य लिखते हैं, तो मैं सीपी ही लिखूंगा तो आप समझ जाना, ठीक है मेरे दोस्तों। हाँ, तो सीपी को सब छुपा कर रखते हैं, दुकानदार कभी बताता नहीं। हाँ, दुकानदार नहीं बताएगा सीपी को, क्योंकि रिश्तेदार भी, मतलब रिश्तेदार को ज्यादा ठगते हैं दुकानदार। हाँ, क्यों? क्योंकि वो कम नहीं करा पाते ना, ठीक है। हाँ, तो सबसे ज्यादा कभी भी अगर आपको बिजनेस में डिस्काउंट चाहिए या दुकानदारी में डिस्काउंट चाहिए तो अलग अलग दुकान पर जाओ, कभी भी एक दुकान पर मत जाना। सर क्या बात कह रहे हो, मैं बहुत तगड़ी तगड़ी चीज बता रहा हूं। कभी भी एक दुकान पर मत जाना, क्योंकि अगर एक दुकान पर आप बार्गेनिंग करके डिस्काउंट लेकर आ भी जाते हो तो अगली बार जब उसकी दुकान पर आप जाओगे, जो कि आप जाते हो, तो उसकी आपकी शक्ल देख के वो पहचान जाएगा, यार ये फिर डिस्काउंट मांगेगी या मांगेगा, सौ रुपए की चीज है ना भाभी जी, तीन सौ रुपए की घर में पड़ी है, तीन सौ रुपए की, अब आप लेना जो लेना है, समझे बात। तो भाभी जी कहेगी यार अरे भैया आपसे तो हमेशा डिस्काउंट देते हो, भाभी जी कितना डिस्काउंट दे देता हूं मैं आपको, पर लेकिन इसमें मेरे को कुछ नहीं बच रहा, कुछ भी नहीं बच रहा। तो अरे भैया कुछ तो करो, आप हमेशा करते हो, चलो यार आप दो सौ में ले जाओ चलो। तो वो ऐसे करने लग जाता है आपके साथ। तो you have to change, हर दुकानदार हर बार चेंज करिए आप, समझे बात मेरे को, क्योंकि वो शक्ल पहचान लेता है कि भाई ये आ गई है, ठीक है, ऐसे होता है, समझ गए ना खेल। तो प्रॉफिट लॉस का ये बड़ा खेला है और ये चीजें आपको अब मैंने पूरी स्पष्ट समझाई हैं कि किस तरह से चीजें चलती हैं, ठीक है। हाँ, वहां बिल्कुल, मतलब वो दुकानदार बस वो जमीन में नहीं लपेटता बस कि नहीं बच रहा कुछ भी, नहीं बच रहा, बस वो इतना रो देता है। भाभी जी कहती है आप भैया को जिंदा रहने देती हो, वरना भैया मर जाएंगे, आप दो सौ रुपये ले लिया डिस्काउंट। और भैया आराम से चिल है, भैया तीन सौ रुपये बोल दिया सौ रुपए की चीज का, समझे बात को। चलिए, तो ये चीज आपकी प्रॉफिट लॉस के अंदर चलती है, मेन यही चीज है, ठीक है। अब आते हैं आगे कि अगर आपका विक्रय मूल्य आपके क्रय मूल्य से ज्यादा है तो आप प्रॉफिट कमाओगे, ये आपको सारी दुनिया को पता है, और प्रॉफिट आपका होगा selling price minus cost price. अगर आपका कॉस्ट प्राइस आपके सेलिंग प्राइस से ज्यादा है तो आप देखो लॉस करोगे, लॉस यही तो होता है लॉस, क्योंकि आपका कॉस्ट प्राइस सेलिंग प्राइस से ज्यादा है। मैं हिंदी नहीं लिख रहा हूं क्योंकि ये सारी दुनिया जानती है, बार बार हिंदी लिखने का क्या ही मतलब है, ठीक है। चलिए, तो गुरुजी ये बात भी चलो समझ में आई गई हमारे। अभी मैंने आपको समझाया कि जो आपका आ, क्या कहते हैं, अगर आप विक्रय मूल्य निकालना चाहते हो तो विक्रय मूल्य अगर प्रॉफिट हो रहा हो तो वो क्रय मूल्य पर ही निकाला जाता है। प्रॉफिट होगा तो hundred plus P upon hundred, ठीक है, ठीक है। और अगर मान लो लॉस हो रहा है तो आपका जो क्रय मूल्य पर ही निकाला जाएगा तो hundred minus L upon hundred, hundred minus L upon hundred, ठीक है, hundred plus P upon hundred. तो ये आपका हो गया भाई परसेंटेज प्रॉफिट। प्रॉफिट है तो इस तरह से बनेगा, परसेंटेज लॉस, ठीक है। और कभी भी अगर आप डायरेक्ट भी निकाल सकते हो तो यहां से एसपीसीपी का रेशो भी निकल जाएगा। अगर प्रॉफिट है तो 100 प्लस का पी अपॉन 100 और 100 माइनस का एल अपॉन 100। ये कंसेप्ट डिपेंड करता है, अगर आपका परसेंटेज प्रॉफिट हो रहा हो तब और परसेंटेज लॉस हो रहा हो तब। ये बात आपको क्लियर हो गई। और परसेंटेज कैसी हो, अच्छी परसेंटेज हो। मेरे बच्चे, मेरे स्टूडेंट सारे जानते हैं अच्छी परसेंटेज वो होती हैं जैसे कि 20%, 30%, 40%, 45%, 65%, ये सारी अच्छी परसेंटेज हैं। 12.5, 8.33, 15.38, 57.1, 57 से 1/7, ये सारी बुरी परसेंटेज हैं, ठीक है। तो हमें क्या लेनी होती है, हमेशा अच्छी परसेंटेज लेनी होती है। सर इसके ऊपर एक, एक आध एग्जांपल हो जाए, बिल्कुल होंगे, क्यों नहीं होंगे। जैसे कि मैंने बोला कि भाई मेरे को 25% का प्रॉफिट हो रहा है, तो मैं चाहूं ना तो मैं यहां से विक्रय मूल्य और क्रय मूल्य का रेशो निकाल सकता हूं सेकंडों में। ऐसे कैसे निकाल सकते हो सर? ऐसे निकाल सकता हूं दोस्तों कि 25% मेरा अगर प्रॉफिट है तो 25% का जो भिन्न मान है वो तो 1/4 होता है। तो अभी मैंने बताया आपको कि लाभ और हानि किसके सापेक्ष में निकलते हैं, तो प्रॉफिट और लॉस हमेशा सीपी पर निकाले जाते हैं, हमेशा कॉस्ट प्राइस पर। तो ये जो 4 डिनोट हो रहा है, ये 4 जो है वो क्या है, ये 4 है, ये क्या है, ये 4 है, ये क्या है, तो ये 4 जो है यही आपका क्या है, कॉस्ट प्राइस है। और अगर उस पर आप एक प्रॉफिट कर रहे हो ना तो 4 में एक ज्यादा करने पर 5 आ गया। 4 अगर आपका कॉस्ट प्राइस है तो 5 आपका सेलिंग प्राइस हो जाएगा। सर इसी को ही अगर हम ये कह सकते हैं आप लोगों से, हाँ ठीक है, अगर मैं इसी को कहना चाहूं कि एसपी और सीपी हो गया, तो अगर मेरा ये 100 है सीपी, जब आप 100 मान के चलो तो इस फॉर्मूले में रख के चलो तो, तो 125 हो जाएगा। तो आप जब इसको काटोगे तो भी आपका 5/4 ही आने वाला है। तो कोई ऐसी कोई, आ, रिस्क वाली बात ही नहीं है, मतलब समझे बात आप कि रिस्क वाली कोई चर्चा ही नहीं है, बात ही नहीं है। ठीक है मेरे भाइयों, अच्छा लगा आप लोगों को। चलिए कल को मान लो आपको एक कॉस्ट प्राइस दे दिया और एक आपको सेलिंग प्राइस दे दिया, तो मैं आपसे परसेंटेज प्रॉफिट पूछना चाहता हूं और यहां मैं बोल रहा हूं आपको कि सेलिंग प्राइस मेरा कॉस्ट प्राइस से ज्यादा है तो प्रॉफिट होगा, तो परसेंटेज प्रॉफिट बता सकते हो क्या कि परसेंटेज प्रॉफिट क्या होगा भाइयों, बता दो यार। भाई लाइक शेयर आप कर सकते हो, दिल से करना, लेकिन अगर आपको मेरी मेहनत पसंद आ रही है या मजा आ रहा है आपको पढ़ने में हमारे साथ तो बस हो जाएगा काम।
सो बेसिकली आप ये समझते हो यार कि अगर आप प्रॉफिट की बात कर रहे हो तो ऊपर आपको प्रॉफिट ही लेना पड़ेगा और प्रॉफिट आपका होगा एसपी माइनस का सीपी। सर आपको कैसे पता? यहाँ बताया ना मैंने कि अगर सेलिंग प्राइस आपका कॉस्ट प्राइस से ज्यादा है तो प्रॉफिट तो आपका यही होगा। और प्रॉफिट किसके सापेक्ष में निकाला जाए, किसके सापेक्ष में निकाला जाए? हमेशा सीपी के सापेक्ष में, इंटू सौ। तो ये आपका एक फॉर्मूला है जिससे कि आप परसेंटेज प्रॉफिट निकाल सकते हो और परसेंटेज लॉस भी निकाल सकते हो if CP is greater than SP. तो what about percentage loss, what about percentage loss, कि परसेंटेज लॉस क्या होगा बताइए। फाउंडेशन बैच का प्राइस ऑलरेडी कम है डियर। आप लोग वो चीज चाहते हो जो मैं नहीं करना चाहता, क्या क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज चाहते हो आप लोग, मैं नहीं कर सकता। तो आप लोग, मैं आपको रिकमेंड करता हूं कि आप मेरा कोर्स मत लो, आप कहीं और ले लो, ठीक है। और क्या कहूं भाई, तुम समझ ही नहीं रहे हो, मतलब तुम्हें यही नहीं समझ में आता कि आपका टाइम कितना जरूरी है, आपके लिए कंटेंट कितना जरूरी है, आपके लिए ये कितना जरूरी है कि आप एक बार ही पैसा खर्च करो। बट आप लोगों की आदत क्या हो चुकी है कि आप 200-200 रुपए खर्च करके आप पांच बार खर्च कर दोगे कहीं पर, क्योंकि वहां एक बार में सीखने को मिलेगा नहीं तो आप खर्च कर दोगे, लेकिन आपको ये रियलाइज नहीं होगा कि आपने ज्यादा पैसा दे दिया उल्टा और अच्छी चीज भी नहीं पढ़ पाए। तो मैं आपको समझा समझा के थक चुका हूं कि भाई मैं जो पढ़ा रहा हूं, मैं अपनी तारीफ नहीं कर रहा हूं, मैं अपने कंटेंट की तारीफ कर रहा हूं, अपनी वैल्यू की तारीफ कर रहा हूं कि भाई वो बेस्ट है। आप जाकर पढ़ोगे तो आपको रियलाइज होगा, आप बाहर से देखोगे तो आपको कुछ रियलाइज नहीं करवा सकता मैं, मैं क्या कोई नहीं करवा सकता, ठीक है। चलिए, तो इससे अच्छा तो भाई आप कहीं और ले लो, ज्यादा बेटर है, क्योंकि परेशान क्यों होना। नहीं, CP minus SP upon CP into सौ, ये लीजिए। चलिए, CP minus SP upon CP into सौ। और मैं आपको बता रहा हूं, जो मैं ये दे रहा हूं ना आपको फ्री में जो कंटेंट दे रहा हूं, ये बेटर रहेगा दूसरे के पेड कोर्स से भी, ये देख लेना आप, आपको समझ में आना चाहिए बेसिक पर्पस ये है। तो आप क्लास में तो ये डिस्टर्ब ना करा करें, जिनको लेना है वो ले लें, ऑफर अभी भी चल रहा है। चलिए आइए, चीजें क्लियर हो गई मेरे भाइयों, ये बेसिक लॉजिक है। चलो सर आगे और बताइए। कभी कभार ऐसा भी आता होगा आपको कि, आ, कि पांच वस्तुओं का क्रय मूल्य, या मैं बोल सकता हूं ए, ए ऑब्जेक्ट का, ए ऑब्जेक्ट का सीपी बी ऑब्जेक्ट के, बी ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट मतलब वस्तु होती है ना, के एसपी के इक्वल है। इसका क्या लॉजिक है मेरे भाई? और इसमें आप मुझे एसपी सीपी का रेशियो निकाल कर बताओ। तो इस तरह का अगर कोई फॉर्मेट या टाइप आ जाए तो इसका क्या लॉजिक निकल कर आएगा, बता सकते हो क्या आप? चलिए <coughs> आओ, चलिए, आकाश कह रहे हैं सर, अरे बेटा जो भी आप जिनका भी नाम लेते हो ना कि वो दे रहे हैं वो दे रहे हैं, आप ये देखिए कि रेगुलर कितने हैं, ठीक है ना। वही वाली बात है कि मेरे पास बहुत सारे विकल्प हैं, बट काम कितने आएँगे वो जरूरी है भाई, सही बात है कि नहीं? तो आप लोग जहाँ जुड़े हुए हो, मैं पिछले आठ साल से फ्री क्लासेस भी दे रहा हूँ और पेड भी दे रहा हूँ, हाँ, और फ्री ज्यादा होंगी मेरी, वो चीज किसी के अंदर नहीं है, आप क्या कंपेयर करोगे। चलिए, और कंटेंट ऐसा है कि आप यूपीएससी निकाल लो, तो आप आनंद लो बस चीजों का, है ना, कि ए ऑब्जेक्ट का सीपी, ए ऑब्जेक्ट का सीपी बी ऑब्जेक्ट के एसपी के बराबर है, ये टाइप हो गया। तो सीपी और एसपी का जो रेशियो है ना बेटा, सीपी और एसपी का जो रेशियो होगा वो बी अपॉन ए हो जाएगा। सो अब यहाँ डिपेंड करेगा कि क्या है, अगर ए बी से बड़ा है तो परसेंटेज प्रॉफिट कैलकुलेट कर लेंगे हम लोग, और अगर बी ए से बड़ा है तो परसेंटेज लॉस कैलकुलेट कर लेंगे हम लोग, हमें उसमें कोई टेंशन नहीं है। वो तो डिपेंड करता है कंडीशन क्या-क्या निकल के आ रही है। समझ में आ गई बात? कल को आपसे कोई बोल दिया जाए, कल को आपसे इस टाइप में इस तरह का टाइप डाल दिया जाए कि एक सेलिंग प्राइस पर बेचने पर, एक सेलिंग प्राइस पर बेचा मैंने, एसपी वन पर बेचने पर, एसपी वन पर बेचने पर प्रॉफिट, एसपी टू पर बेचने पर लॉस इक्वल है, मतलब दो अलग-अलग सेलिंग, सेलिंग प्राइस हैं और ये बोला जा रहा है कि इस पर बेचने पर प्रॉफिट और इस पर बेचने पर लॉस इक्वल है, परसेंटेज नहीं बोला गया, परसेंटेज नहीं बोला गया, कहाँ बोला गया बताओ परसेंटेज? हाँ, तो एसपी पर बेचने पर जो प्रॉफिट हो रहा है, तो प्रॉफिट हमेशा क्या होगा, सेलिंग प्राइस माइनस का कॉस्ट प्राइस, और इस पर बेचने पर तो ये प्रॉफिट होगा, अब यहाँ लॉस होगा, cost price minus selling price. तो अब यहाँ एक कंक्लूजन निकालना चाहूँगा कि आपके किसी प्रोडक्ट के सेलिंग प्राइस अलग हो सकते हैं, लेकिन क्या कॉस्ट प्राइस कभी अलग हो सकता है? बताओ। आपके किसी प्रोडक्ट के selling price can be different, selling price can be different, but cost price must be same. Understand?
Selling price can be different, cost price must be same. ठीक है, सो यहां से आप देखिए सेलिंग प्राइस का वन, सेलिंग प्राइस का टू बराबर टू सीपी, सीपी बराबर आपका हो जाएगा S P one plus S P two बटे टू। ये डायरेक्ट लॉजिक है, कभी-कभी इस लॉजिक पर बात ये आएगी कि दुगना हो जाता है, तिगना हो जाता है, वो इक्वेशन पे आएगा, बट जो डायरेक्ट कॉन्सेप्ट्स हैं वो पहले मैं आपको बता रहा हूं। क्लियर है भैया? अभी जो मैंने अभी सिखाया आप लोगों को उसके ऊपर अब आप क्वेश्चन करने वाले हैं आज के सेशन में। स्टार्ट है आप लोग, एक बार आप थम्स अप कर दीजिए कि सर जितना भी हमने यहां सीखा वो हमें आ गया, अब तैयारी है कुछ क्वेश्चंस करने की। कैसे क्वेश्चन आपका railway alp पूछता है, कैसे आप इन क्वेश्चनों को बना पाएंगे। अब जो चीजें दिखने में आसान है वो कहां फंसेगी, जो चीज दिखने में आसान है वो कहां फंसेगी, जो चीज दिखने में आसान है वो कहां आपको दिक्कत देगी, वो आपको दिक्कत दे सकती है सिर्फ और सिर्फ कैलकुलेशन में। तो हम वो भी सीखेंगे। हाँ, तो चलिए अब स्टार्ट करें। एक बार आप लोगों से थम्स अप चाहता हूं, एक बार लाइक चाहता हूं, एक बार शेयर चाहता हूं, फिर आगे मैं बढ़ना चाहता हूं आपके साथ में। चलिएगा, आइएगा, आज के सेशन की हम शुरुआत करते हैं। जितना हमने सीखा उतने की हम प्रैक्टिस करेंगे, फिर अगला टाइप कल आएगा तो कल और प्रैक्टिस करेंगे, तो ऐसे ही चलेगा भैया। चलिए भैया, अगला क्वेश्चन आपके सामने है। पहला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, तीस सेकंड के अंदर अंदर आपको आंसर देना है, थर्टी सेकंड के अंदर अंदर। चलिए चलिए, कम ऑन। पैंतालीस सौ में खरीदते हो, चौवन सौ में बेचते हो, तो पैंतालीस सौ अगर आपकी खरीद कीमत है और चौवन सौ आपका अगर सेलिंग कीमत है, तो यहां आप देखेंगे कि नौ सौ रुपए का प्रॉफिट हो रहा है, पैंतालीस सौ के रेस्पेक्ट में हो रहा है गुणा सौ, तो यहां एक बटे पांच हो गया, यानी कि बीस परसेंट। सभी बच्चों ने जामा पहना दिया होगा, ठीक है। अगला प्रश्न आपके सामने दिया है, देखते हैं कौन करता है। नॉर्मल है, बीस सेकंड में कर लोगे, तीस सेकंड में कर लो, लेकिन अब थोड़ा सा स्पीड अप करते हैं क्योंकि आज की प्रैक्टिस हमें करनी है पूरी, और जो बचेगा फिर होमवर्क में जाएगा। <coughs> अब पहले तो ये बताओ कि लाभ हो रहा है कि हानि हो रही है, आप पता कैसे लगा पा रहे हो? अगर आप लगा पा रहे हो तो ठीक है ना कि भाई पांच हजार रुपए में खरीदते हो, पचपन सौ में बेच रहे हो, तो पांच हजार में खरीद करना और पचपन सौ में सेल करना। तो पचपन सौ में अगर सेल कर दिया, फाइव थाउजेंड में खरीद लिया तो फाइव हंड्रेड का प्रॉफिट हो गया। फाइव हंड्रेड का प्रॉफिट, फाइव थाउजेंड रुपीज आपका कॉस्ट प्राइस इंटू सौ, एक बटे दस यानी कि टेन परसेंट का आपका कितना निकल कर आया, प्रॉफिट निकल कर आ गया। टेन परसेंट का प्रॉफिट निकल कर आ चुका है, टेन परसेंट का प्रॉफिट निकल कर आ चुका है। अगला प्रश्न आपके सामने है, आ, दो हजार में आप खरीद रहे हो, उन्नीस सौ में बेच रहे हो, क्या होगा, प्रॉफिट होगा या लॉस होगा, बता के बताइए। तो अगर दो हजार रुपए में आप खरीदते हो और उन्नीस सौ में आप बेचते हो तो सौ रुपए का आपको लॉस हुआ, सौ रुपए का लॉस हो गया, दो हजार रुपए में हो गया, गुणा सौ करना है, सौ रुपए का लॉस दो हजार रुपए में गुणा सौ, यानी कि फाइव परसेंट का आपका प्रॉफिट है, फाइव परसेंट का आपका लॉस है I think, है ना। लॉस होगा, क्यों होगा लॉस? क्योंकि सर जी आप यहां खुद देखो ना कि आपका जो सीपी है और आपका जो ये एसपी है, तो ये आपका जो सेलिंग प्राइस है वो आपका कम है कॉस्ट प्राइस से, कॉस्ट प्राइस ज्यादा है, तो जैसी कॉस्ट प्राइस ज्यादा होता है वैसे ही लॉस के ऊपर चला जाता है वो। ओके, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दे रहा हूं, थोड़ा पढ़ना। अब ये क्वेश्चन जीएसटी चुकाता है। अब मैं कह रहा हूं कि मैं आपको हर वो चीज सिखाऊंगा जो आप लोग सोच भी नहीं सकते कि यार कौन बनाएगा जीएसटी का क्वेश्चन। हम बताएंगे आपको जीएसटी का क्वेश्चन पेपर में आपके आएगा, ये फेवरेट है, एक बार आप ट्राई करिए और ग-, ऐसे सोचिए कि जैसे आप दुकान पर सामान लेने जा रहे हो तो जीएसटी वो कब ऐड करता है अगला, ये सोच के चलो। अब जीएसटी देख के कई बच्चे कर ही नहीं पाते हैं। देखो आपने देखो कोई वस्तु हजार रुपए में खरीदी, इतना नाटक करते हैं ना दुकानदार कि हजार रुपए में ये चीज है, हजार रुपए में चीज है। तो जो लोग आपको पक्का बिल नहीं देते, आपने देखा होगा कि जहां आप बिल ले लोगे ना तो बिल लेना सही है, बिल लेना सही है, बट जो लोग बिल नहीं देते वो धोखा देते हैं, कस्टमर को भी देते हैं और गवर्नमेंट को भी देते हैं। कैसे धोखा होता है कि जब आप ये देखिए कि हजार रुपए में आपने कोई चीज खरीदी तो आप बोलोगे कि हजार रुपए की चीज है कि हाँ भैया हजार रुपए की चीज है मैम, आप लोग बार्गेनिंग कर लिया आपने, साला अपने मतलब दिमाग की दही कर ली दो घंटे तक, और फिर आपने वो चीज हजार रुपए में तय कर दी। हजार रुपए में तय करने के बाद भी क्या वो कहेगा अगला कि बीस परसेंट जीएसटी चुकाता हूं सर मैं, तो बीस परसेंट मैं अपने घर से थोड़ी दूंगा, मैं तो यहीं से दूंगा। तो आप लोगों को बताना होगा कि हजार रुपए आपको, हजार रुपए का बीस परसेंट कितना होता है, हजार रुपए का बीस परसेंट होता है कितना, दो सौ रुपया। अब दो सौ रुपया आपका क्या है, दो सौ रुपया आपका जीएसटी है, यानी कि कुल मिलाकर आपका जो प्रोडक्ट है वो कितने का हो गया, बारह सौ रुपए का।
आपका जो प्रोडक्ट है वो बारह सौ का हो गया। अब बारह सौ का प्रोडक्ट हो गया और आप कितने में अब उसको बेच रहे हो? चौदह सौ चालीस में। बारह सौ का प्रोडक्ट हो गया, आप उसको कितने में बेच रहे हो? चौदह सौ चालीस में। तो भैया जीएसटी ना तो किसी का है, तो वो जो प्रॉफिट आपका जो दिखाया जाएगा वो दो सौ चालीस ही होगा अब बारह सौ के रेस्पेक्ट में। तो आंसर कितना आएगा? बीस परसेंट। तो जो प्रॉफिट है वो आपका दो सौ चालीस होगा। तो जीएसटी का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया कि ये जो दो सौ रुपए है ना वो जुड़ेंगे, यानी कि उस वस्तु की जो कीमत है ना वो बारह सौ रुपए काउंट होगी, ना कि हजार रुपए। जीएसटी किसी का नहीं होता, दुकानदार अपने पास नहीं रखता। अगर आप बिल पे बिल ले लेते हो तो, अगर आप बिल नहीं लेते हो तो जीएसटी खत्म, समझे? हाँ चलिए, अब वो तो कस्टमर से ही लिया गया देखा जाए तो बेसिकली। अगला प्रश्न भाई, अच्छा लग रहा है लाइक शेयर करिए। अब मैंने आपको पिछला क्वेश्चन सिखा दिया, अगर मैं नॉर्मल टीचर होता तो मैं अगला करवाता, लेकिन मैंने अगला आप लोगों के लिए दिया है कि यार एक बार आप कोशिश करके देखो कि अगला क्वेश्चन आप बना पाते हो क्या। और मैटर क्वेश्चन करने और समझने का नहीं है, मैटर है कैलकुलेशन का, मैं पहले भी बोल चुका हूं। करिए। अब आइए, पिचहत्तर सौ रुपए में खरीदता है, पिचहत्तर सौ रुपए में खरीदता है, पिचहत्तर सौ रुपए में खरीदता है। अब फिर हम कहेंगे सर पिचहत्तर सौ रुपए की कीमत थोड़ी है, उसकी जीएसटी भी तो लगेगी दस परसेंट। दस परसेंट जो होता है वो साढ़े सात सौ रुपया होता है, तो बयासी सौ पचास, तो बयासी सौ पचास रुपया, बयासी सौ पचास रुपया उस वस्तु की क्रय मूल्य पड़ी है अब आपके लिए तो। और बेच कितने में रहा है भाई, बेच कितने में रहा है? दस हजार तीन सौ बारह पॉइंट पांच। तो प्रॉफिट कितना हो जाएगा? बा प्रॉफिट ही है बाकी तो दस हजार तीन सौ बारह पॉइंट पांच। प्रॉफिट कितना हो जाएगा भाइयों? प्रॉफिट बताइए भाई, प्रॉफिट कितना हो जाएगा सर? प्रॉफिट हो जाएगा दो हजार बासठ पॉइंट पांच बराबर एट टू फाइव जीरो अपने सौ percentage profit, eight two five zero बटे सौ। अब सॉल्व सॉल्व कर लो, ये एक बटे चार बार चला गया तो पच्चीस परसेंट आ गया।
साफ साफ दिख रहा है भाई? अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा? बार बार तो पूछूंगा नहीं, बट आप बता दो मुझे थम्स अप करके सर ठीक है, मजा आ रहा है सर, और यही चाहिए था सर हमें, है कि नहीं? हाँ, और जिनको और बेसिक जाना है मैं आपको फिर बोलूंगा कि आप फाउंडेशन के थ्रू जाओ, शर्म मत करो, क्योंकि एक बार अच्छा पढ़ लोगे तो बार बार नहीं पढ़ना पड़ेगा, फिर बार बार पढ़ना है तो फिर एक बार अच्छा पढ़ने की जरूरत क्या है। अगला प्रश्न करिए, ढंग से करना भाई, कैलकुलेशन का खेल है सारा का सारा। अब छियासठ रुपए में खरीदने के बाद पंद्रह परसेंट का लाभ होता है। अब मैं आपको कैलकुलेशन सिखाना चाहता हूं कि पंद्रह परसेंट क्या होता है, पांच परसेंट का तीन गुना, यानी कि तीन बटे बीस, पांच परसेंट का तीन गुना तीन बटे बीस। और तसल्ली से सीख लो भाई, सीख लिया सर, सीख लिया। तो अगर मैं इसका कहता हूं कि छियासठ में मैंने खरीदा है तो उसका तीन बटे बीस कितना होगा मेरे भाई, तीन बटे बीस होगा कितना, तैंतीस या निन्यानवे, नाइन पॉइंट नाइन रुपीज, ठीक है। हाँ, नाइन पॉइंट नाइन रुपीज का प्रॉफिट है, तो डायरेक्टली इसमें जोड़ दो, यानी कि ये कितना हो जाएगा, पचहत्तर पॉइंट नौ डी, पचहत्तर पॉइंट नौ डी। ये अब मैंने जोड़ा है बाद में, कहीं आप नहीं देखे कि कहां से आ गया, पचहत्तर पॉइंट नौ। अगला प्रश्न आपके सामने है, ये लीजिए भाई, करके बताइए आराम से, कोई जल्दबाजी नहीं, कोई टेंशन नहीं। जितना आपको आज मैंने कॉन्सेप्ट बताया है उसी के भी आप पर ये क्वेश्चंस कर रहे हैं अपन, ठीक है, जो ये आए हुए आपके पेपर में, ठीक है। चलो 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 चलो। अब देखो सर कैलकुलेशन कैसे बनाऊं, तो मैं आपको जादू सिखाऊंगा, ये मेरी गारंटी है। पंद्रह सौ में तो आपने खरीदा, पंद्रह सौ में खरीदा है और बारह परसेंट का प्रॉफिट है, तो मैं डायरेक्टली बारह परसेंट निकाल दूं क्या? नहीं। आप ये भी तो सोच सकते हो कि बारह सौ का पंद्रह परसेंट, तो बारह सौ का पंद्रह परसेंट हो जाएगा तीन बटे बीस, यानी कि सर जी ये हो जाएगा कितना, एक सौ अस्सी, और एक सौ अस्सी रुपए आपका क्या है, प्रॉफिट है, यानी कि आप सोलह सौ अस्सी आंसर आ जाएगा। अब ये जो मैं कर रहा हूं ना, ये आपको सीखना है, और ये जो मैं यहां कर रहा हूं ना, ये आपको यहां करना है। पॉसिबल है, कुछ भी इंपॉसिबल नहीं है। ये कौन सा तरीका लगाया कोई बता सकता है आप में से? ये जो मैं कर पा रहा हूं, ये जो मैं घुमा फिरा कर कैलकुलेशन कर रहा हूं, ये करनी है भाई, ये मैं मजाक के लिए नहीं सिखा रहा हूं आपको, मजाक के लिए सिखाना होता तो डायरेक्टली कर देता। ये मैंने बोला ना आपको कि पंद्रह सौ का बारह परसेंट निकालना है, बट मैंने उल्टा पूछा बारह सौ का पंद्रह परसेंट, ये वही वाला कंसेप्ट है जो मैंने परसेंटेज में आपको सिखाया था। वेरी गुड आयुष, ऐसे अटेंटिव बच्चे चाहिए। और लिटरली छटनी होना शुरू हो जाती है पहले दिन से ही, बच्चा कौन पढ़ेगा, कौन आगे जाएगा, कौन रह जाएगा, क्योंकि दौड़ में तो शुरू सब करते हैं, स्टार्टिंग सबकी होती है, बट एंड तक कौन जाएगा उसका फर्क एंड में पता लगता है कि कितने बचे। और एंड में हालांकि संख्या बढ़ जाती है पढ़ने वालों की, क्योंकि वो लोग भी आ जाते हैं पंद्रह दिन में सिलेबस खत्म करने वाले, वो भी आ जाते हैं, लेकिन उनका होता नहीं है। आप ये समझ रहे हैं, सबको पता है। देखो यार, तो आप कभी भी उससे मत डरो कि कितने लोग पढ़ रहे हैं, आप उससे डरो कि आप कितने कंटिन्यू पढ़ रहे हैं। चलिए अगला प्रश्न इजीली करना है भाई, कैलकुलेशन पे ही काम कर रहे हैं हम लोग। लग आपको आसान रहा होगा लेकिन टाइम आपको ज्यादा लगेगा। अब आप एक बार समय ले लो भैया, और मेरा वाला तरीका अपनाना। यहां सोलह परसेंट निकालना है इसका, तो मैं कहता हूं सोलह सौ का पंद्रह परसेंट तीन बटे बीस, तो सोलह सौ का पंद्रह परसेंट निकालूंगा, तीन बटे बीस निकालूंगा, तो आठ और क्या कहते हैं आठ या चौबीस, तो यानी कि दो सौ चालीस जोड़ दूं, दो सौ चालीस जोड़ती सत्रह सौ चालीस आ गया। ये मैंने आपके सामने कैलकुलेशन करी है। खुद कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो? अगर आप खुद को ट्राई ही नहीं करोगे तो फिर तो उतने में ही रह जाओगे ना, इतना कैसे बनोगे? तो आप खुद ट्राई करिए कि कैलकुलेशन कैसे फास्ट हो सकती है। और ये हम वही कर रहे हैं जो हमें आता है, हम कुछ अलग नहीं कर रहे हैं। हाँ, तो क्या किया दोबारा से बताऊंगा, दोबारा से समझने की कोशिश करना कि यहां पंद्रह सौ खरीद मूल्य है, उसका सोलह परसेंट निकाल रहे हो लाभ के लिए। तो मैं उल्टा बोल रहा हूं आपसे कि बेटा सोलह सौ का पंद्रह परसेंट निकाल दो ना, और पंद्रह परसेंट की वैल्यू तीन बटे बीस होती है, तो यहां से देखो दो सौ चालीस आ गया, और ये दो सौ चालीस ही आपका प्रॉफिट है, इसमें जोड़ दो, खेला कर दो। और भैया अच्छा लग रहा है दिल से लाइक करो यार, गेम तो परसेंटेज का ही है, इसलिए तो परसेंटेज से शुरू करते हैं हम। अगला प्रश्न, ये अच्छा है, थोड़ा समझते हैं देखो कि क्या है इसके अंदर, प्लीज भाषा को पढ़ के करना।
एक व्यक्ति एक पुराना टीवी तीन हजार में खरीदता है, तीन हजार में खरीदता है, पंद्रह सौ रुपए की मरम्मत है, पंद्रह सौ रुपए की मरम्मत है, पैंतालीस सौ रुपए की आपकी क्या है, खरीद है, ये आपका क्रय मूल्य हो गया। तो आपको पता है ना कि जब भी आप कोई मरम्मत करवाते हो तो ये मरम्मत भी आपकी ही कॉस्टिंग में ऐड होती है, क्योंकि कई बार होता है ना कि आजकल बहुत जगह चल रहा है कि आपको कोई ऐसा प्रोडक्ट आ जाता है मार्केट में जो कि रिफर्बिश्ड होता है। आपने नाम सुना है एक काम, ये रिफर्बिश्ड प्रोडक्ट, रिफर्बिश्ड प्रोडक्ट सुना है किसी ने? वो यही प्रोडक्ट्स होते हैं जहां पर वो खरीद सस्ते दामों में लेते हैं। जैसे कि आजकल जो गाड़ियां होती हैं, कार्स होती हैं, तो कुछ आ, मतलब सेकंड हैंड कार गाड़ियां खरीद लेते हैं, उन गाड़ियों पर फिर क्या करते हैं, उनकी रिपेयरिंग करवाते हैं, मरम्मत करवाते हैं और उसकी कॉस्टिंग भी ऐड कर लेते हैं। तो उस हिसाब से वो सोच लेते हैं कि इतना पड़ गया, तो फिर वो अलग एक अपनी सेलिंग प्राइस डिसाइड कर लेते हैं और फिर उस सेलिंग प्राइस पर आप प्रॉफिट निकाल सकते हो, साढ़े चार सौ बटे पैंतालीस सौ। जनरली वो सेलिंग प्राइस, अब यहां तो हमने बोला कि भाई इतने में बेचा है तो अच्छी बात है, लेकिन जनरली क्या करते हैं आप बताओ, वो क्या करते हैं? यहां तो चलो हमने डायरेक्ट लिख दिया कि बेचा है, है ना, डायरेक्ट लिख दिया कि बेच दिया इतने में, लेकिन वो करते क्या है, वही काम करते हैं जो मैंने अभी आपको स्टार्टिंग में सिखाया था। क्या मार्कअप करते हैं, फिर मार्कअप से डिस्काउंट भी तो देना पड़ता है उनको, वही वाला काम है। तो वही चीज है, ठीक है। अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा भाई? तो भाई लाइक कैसे क्यों मैं मुझे कहना पड़ता है बार बार यार, ये तो प्यार मोहब्बत वाली बात है। अब देखो मरम्मत वाला क्वेश्चन फिर से आ गया, तो जिन बच्चों को पिछले में सीखने को मिला, जिन्होंने नहीं बनाया, भाई सबको आ जाए जरूरी नहीं है, इस क्वेश्चन को आप बनाएंगे। बारह हजार पांच सौ में खरीदा और उसके बाद में पांच हजार रुपए की मरम्मत हो गई, सत्रह हजार पांच सौ का उसका खरीद पड़ गया, और फिर आपने इसको बेचा कितने में, बाईस हजार सात सौ पचास में, बाईस हजार सात सौ पचास में। तो जीरो पाँच दो पाँच हज़ार दो सौ पचास सत्रह हज़ार पाँच सौ के रेस्पेक्ट में गुणा सौ, तो पाँच हज़ार दो सौ पचास ही आ रहा है, सत्रह हज़ार, तो ये कितनी बार चला जाएगा भाई? हाँ सर जी ये तीन बार जा रहा है, तीस परसेंट आंसर आ गया। अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा बता दो यार, ऐसे क्या नाटक कर रहे हो। नेक्स्ट करिए, करो आराम से, फिर आज होमवर्क भी मिलेगा आपको, ऐसी थोड़ी छोड़ देंगे, होमवर्क मिलेगा, फिर अगले टाइप कल होंगे, तो ऐसे मजा आता है। इसी को पढ़ाई कहते हैं भाई, इसी को रिवीजन कहते हैं। आप बिल्कुल एंड मस्त रहिए बस। कि एक व्यक्ति साढ़े चार सौ में खरीदता है और आठ परसेंट का लॉस होता है। अब देखो आप इतने समझदार इतने प्यारे बच्चे हो ना कि आठ परसेंट का लॉस हो रहा है तो साढ़े चार सौ का आठ परसेंट निकालने बैठोगे, निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। नौ चौके छत्तीस हो रहा है भाई, छत्तीस छत्तीस इसमें से घटा दो, तो जैसे ही छत्तीस घटाओगे चार सौ सोलह, चार सौ चौदह। तो आप ये भी कर सकते हो कि भाई साढ़े चार सौ है, अब साढ़े चार सौ का आठ परसेंट, सर कैलकुलेशन सिखाओ आप कैसे जल्दी कर रहे हो। भाई देखो मैं ऐसे करता हूं, देखो मैं आपको वो चीज सिखा रहा हूं जो आपको बहुत जरूरी है। जैसे साढ़े चार सौ है, अब इसमें से मैंने इसको दो उधार दे दिया, अब जैसे ही मैंने दो इसको उधार दे दिया तो ये नौ सौ हुआ और नौ सौ का चार परसेंट रह गया। अब नौ सौ का चार परसेंट क्या हो जाता है, छत्तीस हो जाता है। तो छत्तीस का क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है महाराज। तो लॉस हो गया तो मामला हो गया चार सौ चौदह। अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा? लाइक शेयर कौन करेगा? हमारे स्टूडेंट करेंगे। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, जामा पहनाइए, कम ऑन गाइस, जोरदार तरीके से। तेरह सौ पचास रुपए में बेचता है तो साढ़े बारह परसेंट का लाभ होता है। तो साढ़े बारह को हम बोलते हैं एक बटे आठ, यानी कि अगर आठ उसका क्रय मूल्य है जिसके रेस्पेक्ट में बात की जाती है वो क्रय मूल्य ही होता है, और नौ आपका इसका विक्रय मूल्य है, तो नौ बराबर अगर तेरह सौ पचास है तो ये हो गया सर जी एक बराबर डेढ़ सौ, तो डेढ़ सौ यानी कि पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस यानी कि बारह सौ रुपये, तो बारह सौ रुपये आपका क्रय मूल्य हो गया।
ठीक है, तो भैया अब आपके होमवर्क के क्वेश्चन आप देख लो कि कितने करने हैं। पीडीएफ अभी आपको मैं टेलीग्राम पर डाल दूंगा। तेरह से शुरू करना है। सर ये क्वेश्चन हमसे बन जाएंगे क्या? ट्राई करनी है बस, बनेंगे नहीं बनेंगे वो तो ऊपर वाला ही है, लेकिन मैं ये कोशिश कर रहा हूं कि यहां से बाहर नहीं जाएंगे आपके क्वेश्चंस। तो अभी आपके लिए करीबन आठ क्वेश्चन होमवर्क में है जो कि आपको बनाने हैं। कोई भी डिफरेंट टाइप होगा तो तुरंत कंसेप्ट क्लियर करवाया जाएगा। रेगुलर रहना है, रहना है तो, वरना फिर पढ़ाई आप छोड़ सकते हो या फिर कहीं और पढ़ने भी जा सकते हो अगर हमारे एक्सप्रेस बैच में आपको मजा नहीं आ रहा है। लेकिन मैं आपको ये बात कह रहा हूं कि जिस चीज में मजा आ रहा होता है वो तो चलो अच्छी बात है, नहीं आ रहा होता है तो सीखने के मौके हमेशा रहते हैं बच्चे के पास में। साथ के साथ में आप सभी लोगों को क्विक ट्रिक्स टेस्ट सीरीज, हमारी जो एप्लीकेशन है जहां पर हम टेस्ट सीरीज कवर करवाते हैं, वहां रेलवे की टेस्ट सीरीज ले सकते हो। जिनको आता है, जिनका बेसिक अच्छा है, सब कुछ अच्छा है, उनके लिए टेस्ट सीरीज। हर किसी बच्चे के लिए नहीं है, ये मेरी सलाह है, मानो तो अच्छी बात है, नहीं मानो तो आप किसी की नहीं मानते हो यार, मेरी क्या मानोगे। ठीक है, हरीश एक्सप्रेस भाई अपना एक्सप्रेस बैच की रणनीति है। हरीश एक्सप्रेस सुबह नौ बजे, आकाश एक्सप्रेस दस बजे और Sahil Express सुबह ग्यारह बजे रेगुलर चल रही है। ये तो हमारी चैप्टर वाइज क्लास हो गई। अब आते हैं मिक्स प्रैक्टिस वाले क्वेश्चंस, जहां पर एग्जाम वाली फीलिंग आपको देने के लिए हम डेली मॉक टेस्ट आपको करवा रहे हैं। तीन बजे मैं कैच the math लेता हूं, छह बजे सीटीआर चलेगा और दस बजे आपका सीटीएस चलने वाला है रेगुलर बेसिस पर। तो भैया तीन बजे आपसे सीटीएम, सीटीएस, सीटीएम में मिलते हैं। ये टेलीग्राम चैनल है मैथ बाय Sahil Sir, जहां पर इस सेशन की पीडीएफ आपको मिल जाएगी। और आप सभी लोगों से यही रिक्वेस्ट है, कौन कौन इस साल रेलवे में जॉब लेना चाहता है एक बार थम्स अप कर दे। कौन कौन इस साल रेलवे में जॉब लेना चाहता है? एएलपी के साथ साथ टेक्नीशियन भी निकलवाऊंगा, एनटीपीसी भी निकलवाऊंगा, जूनियर इंजीनियर भी निकलवाऊंगा और ये ग्रुप डी भी निकलवाऊंगा। बट एक काम आपसे चाहूंगा कि आप जान लगा दो। अरे भाई लगा दो, ये आने वाली है सारी, ये आपको पता है। और आपको जिन बच्चों को लगता है ना कि सफलता का शॉर्टकट है या सफलता ऐसी मिल जाती है, बेटा कंपटीशन बहुत है, ऐसे नहीं मिलेगी, ये ध्यान रखना। तो ये बात बिल्कुल दिमाग में बैठा लेना। और जिनको वाकई में सिलेक्शन लेना है ना, तो विकल्प अच्छा बता रहा हूं। जिन बच्चे विश्वास करते हैं, भाई देखो जो ट्रस्ट नहीं करते तो उनके लिए तो तुम जान भी दे दो कभी नहीं कर पाएंगे तुम पे वो। और जो बच्चे वाकई में मानते हैं कि यार ये मास्टर बार बार कह रहा है कुछ बात होगी तो कुछ बात है इसलिए बोल रहा हूं, तो ये अभी ऑफर प्राइस में है, आप जाकर ले लो अपनी एप्लीकेशन से। मैथ फाउंडेशन बैच है, रेलवे फाउंडेशन। सर इसमें ये अगर हो गया और तो ये एक्सप्रेस बैच, वहां से बेसिक करना है और यहां से रिवीजन ठोकना है। ये तो हमेशा रहेंगी वीडियोस, जो हो चुकी है वो भी रिकॉर्डेड फॉर्म में वहां भी है। अपना टाइम टेबल सेट करो, रेगुलर बेसिस पे दो दो वीडियो दो दो वीडियो करते जाओ। सैटरडे संडे ज्यादा वीडियो करो क्योंकि सैटरडे संडे आप फ्री रहते हो।
और पूरे एग्जाम की तैयारी एक साथ होगी। फिर आप पूछोगे सर ग्रुप डी के लिए एनटीपीसी के लिए कुछ नहीं करना, फिर प्रैक्टिस रह जाएगी बस, अलग से प्रैक्टिस, मतलब एनटीपीसी के क्वेश्चंस अलग से करवा दिए, ये रह जाएगा बस, बेसिक्स और कॉन्सेप्ट सारे क्लियर हो चुके होंगे, ये अभी से ही क्लियर हो चुके होंगे। यहां से शुरू करोगे तो यहां तक तो मैंने करवा दिया है, अब ये नंबर सिस्टम मेरा चल रहा है, अभी एडवांस में तो पूरा बाकी है, तो वो साथ में पढ़ोगे, स्टैटिस्टिक्स बाकी है, मजा आएगा बहुत। सर हम तो पूरा लेना चाहते हैं आरआरबी, तो आरआरबी ले लो, ये भी ऑफर में है, मात्र सस्ते प्राइस में चल रहा है अभी। और ये प्राइस सस्ता वस्ता कुछ होता नहीं है भाई, कोई मैं सब्जी थोड़ी बेच रहा हूँ, बात ये है कि भाई क्वालिटी मिल जाएगी, क्वालिटी में दिक्कत आए तो फिर आप बोल सकते हो मेरे को, ठीक है। तो quick tricks by Sahil sir application पर जाइए, रेलवे रिकॉर्ड ब्रेकिंग बैच में आपको सारे एग्जाम की तैयारी हो जाएगी, ये भी आपको ऑफर में मिल रहा है। अपनी प्यारी एप्लीकेशन पर जुड़िए, quick tricks by Sahil sir पर जुड़ने का कोई पैसा नहीं है, आप ज्वाइन करोगे तो है, अलग अलग भी ले सकते हो और एक साथ भी ले सकते हो, एक साथ में फायदा है। पेड कोर्स में जाओगे तो रेलवे रिकॉर्ड ब्रेकिंग बैच में एक साथ मिलेंगे ये चारों batches, math, reasoning, general science और जीके वाले, और अलग अलग लोगे तो अलग अलग हैं, तो बढ़िया फायदा है, आप देख लीजिए। कूपन यहाँ लगा हुआ है अभी, आज रात तक वैलिड है, ठीक है। आ, कूपन यहाँ लगा हुआ है, क्लिक कर, पहले कूपन पे क्लिक करना है, देन पेमेंट पे जाना है, ठीक है। बस बढ़िया पढ़ाई करो, टेंशन मत लो। अगर कोई अगर इश्यू आता है लेने के बाद में तो आप इस नंबर पे आप व्हाट्सअप या कॉल कर सकते हो eight double zero five six six three one zero one पर, ठीक है। और ये अपना एप्लीकेशन का नाम है quick tricks by Sahil sir. Channel को सब्सक्राइब कर लो, उम्मीद करता हूं कि आप होमवर्क भी ढंग से कर लोगे, ठीक है बेटा। मिलते हैं आपसे। यूपी पुलिस के बच्चों के साथ गलत हुआ और ये देख लो आप क्या चलता है भाई, तो कितना मतलब इनको फर्क ही नहीं पड़ता किसी को भी, सही बताऊं बात क्या हो रहा है पता नहीं चल रहा, ठीक है चलिए, तो जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में तीन बजे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, बाय बाय।